पुलकाता के मनिकलता इलाके के एक अस्पताल ने बड़ा फैसला लिया है अस्पताल ने एक बयान जारी करके कहा है वो बांग्रादेशी मरीजों का इलाज नहीं करेंगे और इनको ये बोलो कि भाईया तुम जहां पर हो वहीं पर मरो यार तुम हमारे पास आने के जरूत नहीं है और बिये सफ को आदेश पास कर दिया जाए अगर आपको वहां पर आर्मी लगा नहीं आर्मी लगाईए कि आपका बहू बैते ऑपका बैट्इ आपका बच्चो आपका घर का स्टूडेंग लेके हमारा नेसनल फ्लाग में चलेंगे ऐसे कैसा चलेगा यह परोटेस्ट है ऐसा परोटेस्ट चलेगा और इसी तरीके से हम लोग होना चालू करेंगे न, तो सबूत रहे, तुम्हें पता रहे, तुम्हारी आने वाली नसलों को पता रहे, कि हमने क्यों ठोका तो, आने वाले समय में अगर 6 महीने के अंदर-अंदर, अगर ऐसी कोई परिस्तिती पैदा हो जाए, कि टरंप अड्मिनिस्ट्रेशन को कॉन्फिडेंस में लेकर, भारत अगर आने वाले फ्यूचर में एक बंगलादेश में रेजीम चेंज कर दे, तो आपको घबरानी की आवशकता नहीं, ऐसे होने की संभावना बहुत ही जाधा हाई है। हम बंगलादेशी मरेजों का इलाज नहीं करेंगे और यह तब तक जारी रहेगा जब तक भारत की सरकार बंगलादेश के हिंदों पर हो रहे अत्याचार और भारत के खिलाप हो रही साजिस पर कोई सक्ट कदम नहीं उठाती है। और यह सिलसला जारी रहेगा इसी के उपर आज हम मेजर सहाब से कुछ इंपुट लेने वाले हैं। आप इस वीडियो को एंड तक देखिएगा चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। पूरे इंडिया में। यह जब मैंने न्यूस पढ़ी सर मैं आपको डोग्राव सरी तो मुझे ना कल वाली वीडियो याद आई इसी शो की सर। जब आपने बोला था मैंने आपसे सवाल पूछा था ना कि स्ट्रेटेजिकली क्या करना चाहिए उनके कि बंगलादेश सही हो। मुझे सबसे अच्छी चीज लगी है। अलागे न्यूस में नेकल शाम कोई पढ़ी ते लिए मुझे बहुत अच्छी चीज लगी है। कि होस्पिटल में इलाज नहीं होगा इनका। इनको सारे वीजा इनके बंद करो ठीक है। और इनको ये बोलो कि भाईया तुम जहां पर हो वहीं पर मरो यार। तुम हमारे पास आने के जरूत रही है। और B.S.F. को आदेश पास कर दिया जाए। अगर आपको वहां पर आर्मी लगा नहीं आर्मी लगाईए। जो भारत के अंदर अवयत तरीके से घुशना थोको उसको वहीं पर ठोको। मैं बता रहा हूँ वहीं पर ठोको। ये फिट हो जाएगा। तुम्पांजी को अब तो ड़ लग रहा होगा सर। मालिक जा रहा है। देखो चिम्पांजी को रहना थोड़ना है। मुहमद यूनस को वह बंगला देश में रहाएगा। मुहमद यूनस के पास बीप स्टेट का पैसा पड़ा हुआ है। मुहमद यूनस काल बोलेगा अमेरिका की सिटिजनशिप देखो। नहीं लेकिन सर अभी अमेरिका की चार साल नहीं मिलेगी। अमेरिका की नहीं मिलेगी का पैर प्रण तरफ लागा तेरो स्टेर्म के आपुर बॉर। यूनस को वह बना टेरो को बेसिकली क्या है कि क्या यहांसे सारे कशले सारे खालस्तानी गए कनेड़ा। जे मुल गगा। अब ले लोंक ताम आप आप नोपन बाडर पोलिशी उस न कनड़ा अब यह क्या करते हैं कि यूस का बहाना लेके चैनड़ा इस न उस न फानल देस्टनेशन, वे वांत वो तो दे उस तो चैनड़ा से उस आजाते हैं यह वांत वो यह वे रही हैं कि यूण को जो रही हैं और बड़ पानी आप जब अपन करो भूगा रहना दो इनको मा बतारों आप आँ आने वाले समय में अगर 6 महीने के अंदर-अंदर अगर ऐसी कोई परिस्तिती पैदा हो जाए कि अगर आने वाले फ्यूचर में एक बंगलादेश में रेजीम चेंज करते तो आपको घबराने की आवशकता नहीं ऐसी होने की संभावना बहुत ही जादा हाई है तूसरी सबसे बड़ी बात खेर ये तो क्योंकि आगे 6 महीने में चीज मटीरियलाइज होगी अभी अगले ए सबसे महत्वपूर समझी है आप हम बंगलादेश को इस समय एसेंशल मेडिसिन्स और प्याज इन दोनों का एक्सपोर्ट करते हैं प्याज फिर भी इतना जादा सिग्निफिकेंट अमाउंट एक्सपोर्ट नहीं है जितना एसेंशल मेडिसिन है पूरा का पूरा दीजिये मरने दीजिये उनको अगर वो हमारे हिंदूों के उपर अध्याचार करेंगे तो उनको ये चीज समाझा जानी चाहिए कि भारत इस समय एक प्यूनिटिव डिप्लोमेसी के तहती ये काम कर सकता है तो मुझे आज तक ये नहीं समाझा रहा है कि पिछले लगबग तीन हफते से ये चीजें चल रही है जो देश में हो रहा है बंगला देश में हमारे सामने उसके बावजूद भी हमारी मिनिस्ट्री ओफ एक्स्टेरनल अफेर जो है उसने अभी तक ये कारे क्यों नहीं किया कि उसने एसेंशल मेडिसिन के उपर क्यों नहीं रोक लगाई बंगलादेश में इसके complete export को इस चीज़ को इस moment पर एक hard punitive measure लेकर हमें हर हलात में ये काम करना ही होगा और तीसरी सबसे बड़ी चीज़ भारत की जो research and analysis wing है वो इस समय क्या कर रही है उसको सबसे मेधवबुन काम ये करना है इस moment पे कि जितनी भी बंगलादेश में हिंदूओं के खिलाफ जो atrocities हो रही है जो अत्याचार किया जा रहा है इसको पूरे के पूरे को अंतराश्ट्रिय स्तर पर propagate करे एक एक European देश में जाकर इसके बारे में परचार करे उन जाके उन लोगों को दिखाए कि देखिए बंगलादेश में ये क्या हो रहा है हमारे नागरिकों के साथ बंगलादेश अपने जो नागरिक हैं उसके खास करके जो हिंदू नागरिक हैं उनके उपर किस परकार का त्याचार कर रहा है आप एक international opinion बनाईए इंटरनेशनल प्रिशर बनाईए बंगलादेश के उपर ताकि आने वाले समय में यूरोप के जो देश हैं बाकी अन्य जो विश्व के देश हैं ये सारे के सारे बंगलादेश को थृटन करें कि बंगलादेश आप अपनी उकाद में और हैसियत में रही है वरना ऐसी ना हो परिस्तिति कि हमें आपके उपर सेंक्षन लगाना पड़ दे तो दोस्तो आपने मेजर गौरवारिया सर को इसमें सुना और उन्होंने कहा कि बंगलादेशी जो भी आ रहे हैं उनको सीधा बाहर निकालो और जो बॉर्डर पर बॉर्डर क्रॉस करने की कोशिस कर रहे हैं उनको वहीं पर धेर कर देना चाहिए क्योंकि ये वो साफ हैं अगर इनने हैं हमने भारत में कुषने दिया भारत में रहने दिया तो ये भारत का बेड़ा गर कर देंगे इस तरह से तो भारत पाकिस्तान बन जाएगा दोस्तो जिस तरह से वेस बेंगल के डॉक्टर्स ने एक मुहीं चलाई है कि हम बांगला देशी मरीजों का इलाज नहीं करेंगे ये बहुत अच्छा मुहीं है और पूरे देश में इस तरह की मुहीं चलनी चाहिए बांगला देशी जो भी भारत में है उनको बॉयकॉट करो उनको अपने देश से बाहर निकालो बांगला देशियों के वीजाज बंद होने चाहिए और साथ ही साथ आपको ये भी इस्ट के खिराब अत्याचार हो रहे हैं उनको लगातार प्रतालित किया जा रहा है उनको जेल में ठुसा हुआ है और वहीं बंगला देश की सरकार हिंदू के खिलाब एक्शन लेने के लिए उतारू है दोस्तों बंगला देश की युनिस सरकार तो फेल हो गई है एक और इनको ट्रेट्मेंट भारत से चाहिए राशन इनको भारत से चाहिए बिजली इनको भारत से चाहिए पानी इनको भारत से चाहिए और गजवाय हिंद भारत के खिलाब करना है ऐसे लोगों को तो लात मार कर बाहर निकालना चाहिए मैं सारे देशवासियों से आवान कर कि अगर आप किसी बंगलादेशी को इस तरह से सपोर्ट कर रहे हैं डेफेर्डी लात मार कर बहार निकालिए और अपने देश की संप्रभुता को बचाने की कोसिस कीजिए और ये पूरे देशवासी को करना चाहिए जिस तरह से बंगलादेश के डॉक्टर्स ने बहुत बंगलादेशी मरीजों के इलाज ना करने को लेकर इसी तरह से भारत की सरकार ने भी कुछ नो कुछ ऐसे स्ट्रॉंग स्टेप लेने चाहिए ना जाने भारत की सरकार कब स्टेप लेगी हाला कि जिस तरह से भारत की सरकार काम करती है दीरे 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 और ऐसा ही पर दम तोड़ दे हो सकता है बंगलादेश के अंदर रिजीम चेंज हो जाया और हसीना वाजे फिर से बंगलादेश की प्रधान मंतरी बने इस पर definitely काम किया जा रहा होगा है मैं अपने प्रधान मंतरी पर पूरा भरोसा है कि वो कहीं न कहीं बंगलादेश के इस मैटर में क कहीं न कहीं कुछ न कुछ काम जरूर कर रहे होंगे और बंगलादेश में हो रहे हिंदू के पृति जो अत्याचार है उसके खिलाप भी कुछ न कुछ कुछ कदम उठ रहा होगा आपके क्या विचार हैं क्या बंगलादेशी डॉक्टर्स ने सही कदम उठाया है या फिर पूरे देश में इस तरह की मुहिम चलनी चाहिए, अपने विचार कमेंट कीजिएगा, चैनल पर नए है, चैनल को सब्सक्राइब करें, हम आपको मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, जै हिन, जै भारत, जै शेरॉ